पूरे देश में नागरिकता संशोधन अधिनियम का विरोध जारी है और आज झारखंड के भी चुनाव परिणाम आए हैं जो केंद्र सरकार और भाजपा के खिलाफ रहे हैं। हम बात कर रहे हैं सीपीआईएम पोलित ब्यूरो की मेंबर और पूर्व सांसद सुभाषिनी अली जी से। मैडम, ये जो CAA है और जो भी NRC है, इसको लेकर क्या आपका कहना है?
देखिए, हमारी पार्टी ने पहले दिन से ये बात कही कि ये जो कानून है ये बुनियादी रूप से ही इसमें त्रुटियाँ हैं। त्रुटि क्या है कि हमारे देश का संविधान धर्म के आधार पर नागरिकता को मान्यता नहीं देता है।
ये जो संविधान विरोधी जो आप कह रहे हैं, तो केंद्र सरकार ने जो साफ किया है कि इसमें किसी की सदस्यता खत्म नहीं होगी, इसको किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, वो केंद्र सरकार कुछ भी कहे, लेकिन अभी हमने देखा आसाम में क्या हुआ। आसाम में लोग आज भी डिटेंशन कैंप्स में हैं, उनमें सब धर्म के लोग हैं, वो आत्महत्या कर रहे हैं, वो मर रहे हैं, एक बच्चा अंदर है, माँ बाहर है। अभी जो लेटेस्ट उन्होंने NRC वहाँ पर की, 20 लाख लोग उनके भविष्य पर प्रश्न चिन्ह लग गया है कि ये इनका क्या होगा, क्योंकि जो उन्होंने परिभाषा दी है कि जो धार्मिक उत्पीड़न की वजह से यहाँ आए हैं, तो अब वो लोग तो ये नहीं कह रहे कि हम धार्मिक उत्पीड़न की वजह से आए हैं, तो इनका होगा क्या? और ये जो कल प्रधानमंत्री जी ने भाषण में कहा कि हम NRC के बारे में तो सोच भी नहीं रहे, तो मुझे बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है ये असत्य है, क्योंकि
ये वो शाह जो है, अमित शाह संसद में कहते हैं कि 24 तक NRC लागू कर देंगे और मोदी झुटलाते हैं, तो इसको किस तरह देखते हैं?
हाँ, तो ये तो लोगों को बिल्कुल मतलब भ्रमित करने की बात है।
ये पूरी तरह से क्या ये तानाशाही रवैया देख माना जाए इसको?
ये तानाशाही, दूसरे की बात को सुनना नहीं, दूसरे की बात को कोई वजन न देना, कह देना कि अपमान करना लोगों का कि ये सब जो एंटी नेशनल लोग हैं वो करवा रहे हैं। तो जो लोग Protest कर रहे हैं वो कहते हैं भाई हम एंटी नेशनल नहीं हैं, हम तो ये संविधान को पढ़ के सुना रहे हैं लोगों को कर रहे हैं।
झारखंड का जो चुनाव परिणाम आ रहा है, क्या ये केंद्र की इसी तरह की संविधान विरोधी नीतियों का और दूसरी जो अर्थव्यवस्था संबंधी जो भी नीतियां हैं उनकी गलत नीतियों का खिलाफ जनमत मानते हैं?
देखिए, अगर हम ये देखें कि उन्होंने बीजेपी का कैंपेन क्या था झारखंड में, उनका कैंपेन जिसको कहना चाहिए बहुत ही भौंडा, एक जैसे कि कोई किसी को धमकी दे रहा हो, इस तरह का कैंपेन था। हम इनको निकाल देंगे, कीड़े मकोड़ों को निकाल देंगे, बाहर कर देंगे। मतलब ये जो एनएए, ये CAA है और NRC है, ये उनके कैंपेन के प्रमुख मुद्दे थे। और लोगों को पाकिस्तान समर्थक बनाना, ये माइनॉरिटीज़ पे ही एक इशारा होता है, ये उनका कैंपेन था। जो लोगों के आर्थिक सवाल है, जो लोगों की बेरोज़गारी, उसके बारे में एक शब्द भी नहीं बोले। तो इसका मतलब ये है कि ये बातें लोगों को पसंद नहीं आई, इसीलिए उन्होंने वोट इन मुद्दों पर नहीं दिया।
तो सुभाषिनी अली जी का साफ-साफ कहना है कि जो झारखंड का जो चुनाव है वो भी कहीं ना कहीं निश्चित तौर से CAA और NRC के खिलाफ ही जनादेश है और उन गलत नीतियों के खिलाफ जनादेश है जो जिनकी वजह से लोगों को रोजगार से वंचित होना पड़ रहा है, जिनकी वजह से महंगाई है, जिनकी वजह से भ्रष्टाचार है। कैमरामैन दीपक पाटीदार के साथ कौशल किशोर चतुर्वेदी, Swaraj Express, भोपाल।